हेलो दोस्तों, देखिए हमने आज कबाड़ा से लाया है DTH, जो कि इसमें सिंगल नहीं पकड़ सकते हैं। हमने ख़रीदा है तीस रुपया में ख़रीदा है, जो कि कबाड़ा वाला भैया ने कहता है जो इसके अंदर में क्या प्रॉब्लम है, इसके अंदर में मदरबोर्ड आते हैं जो जल गया है। तो कोई बात नहीं, हमारे पास तो डीसी करंट इसका आउटपुट लेना है। तो देखते हैं इसके अंदर में किस तरीके से, देखिए यहाँ पर ऑन भी हो सकता है। तो कोई बात नहीं, हमने पहले इसके अंदर का हम राज देख लेते हैं। तो चलिए खोलते हैं और इसके अंदर में क्या-क्या चीज़ रहते हैं जो हमने देखेंगे और इसके अंदर से आउटपुट हमने बारह वोल्ट निकालेंगे और कुछ वर्क में कर सकते हो बारह वोल्ट को यूज। तो देखते हैं हमारे पास देखिए कुछ इस तरीके से नज़र आते हैं। तो देखिए हमारे पावर बोर्ड यहाँ पर लगे रहती है और देखिए मदरबोर्ड यहाँ पर। तो मदरबोर्ड को कोई लेना देना नहीं है, हमारे पावर बोर्ड को लेना देना है। तो देखिए हमारे पास पावर बोर्ड यहाँ पर आ गए हैं, जो इसके अंदर एम्पलीफायर भी रहती है वो बासठ तिरासी का। तो यहाँ पर देखिए बारह वोल्ट का प्लस और माइनस यहाँ पर है। तो हमने यहाँ पर तार को हमने अच्छे तरह से छील लेते हैं और तार के साथ हमने तो हमने मल्टीमीटर से पहले इसका टेस्टिंग कर लेते हैं, सचमुच में ये ट्वेल्व वोल्ट देता है या नहीं देता है। तो हमने देखिए पावर ऑन किया और पावर ऑन करने के बाद इसका करंट भी टेस्ट कर लेते हैं। तो देखिए हमने मल्टीमीटर का बीस वोल्ट पर सेलेक्ट किया है और उसके बाद देखिए पावर को चेक कर लेते हैं। कुछ इस तरीके से पावर इसके अंदर से निकलते है आउटपुट। तो देखिए हमने बारह वोल्ट तो अच्छे से निकल सकती है और हमने सोल्डर आयरन से अच्छे तरह से हमने वेल्डिंग कर लेते हैं तार को। देखिए हमने कुछ इस तरीके से वेल्डिंग कर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं प्लस का प्लस और माइनस का माइनस के साथ हमने जॉइंट कर लेते हैं। आप भी देख सकते हो इस तरीके से आपको जॉइंट करना है काफ़ी अच्छे से, नहीं तो ये वर्क नहीं करते इसके आउटपुट में। तो हमने यहाँ पर तो बारह वोल्ट को हमने तार कनेक्शन कर दिया है और देखिए इसके साइड को हमने अच्छी तरह से देख लेते हैं, शॉर्ट तो नहीं हो चुका है देखिए। और इसके साइड से हमने अच्छे तरह से देख लेते हैं और इस तरीके से हमने इसके यहाँ पर थोड़ा सा हॉल देना पड़ेगा ताकि इसके अंदर से तार बाहर निकल जाते। देखिए हमने तार को निकाल लिया, डीसी यहाँ पर लिखे रहती है। और देखिए हमने पावर ऑन करने के बाद इसका टेस्टिंग फिर से हमने कर लेते हैं ताकि ये फिर से काम करती है या नहीं करती है, जो कि फिर से कंफर्म हो सकती है। तो देखिए हमने बिल्कुल तरह से अच्छे तरह से ये वर्क करती है। तो चलिए हमने पहले इसका टेस्टिंग कर लेते, कुछ ये यहाँ पर वर्क वर्क करते हैं या नहीं करते। तो हमने ट्वेल्व वोल्ट का मोटर लिया है और उसका रनिंग करने के बाद देखते हैं। देखिए काफ़ी ये अच्छे तरह से वर्क करती है। देखिए मोटर भी अच्छे तरह से ये काम करती है। आप भी इसके ट्वेल्व वोल्ट में यूज कर सकते हैं, जो काम कर सकते हो या अपने बारह वोल्ट के हिसाब से जो काम कर सकते हो। हमने पावर बोर्ड से देखिए कितने अच्छे हो गया।
देख सकते हो आपको फ़ैन है तो फ़ैन आप चला सकते हो, इसलिए जो फ़ैन बहुत अच्छे इस पर वर्क करते वर्क कर सकती हो। तो देखिए हमने इसका कवर भी फिर से लगा देते हैं, जैसा है वैसा हमने कवर को अच्छे तरह से हमने नट से हमने स्क्रू से हमने कस लेते हैं, ताकि फिर जैसा लगते है देखने में, ताकि अच्छे देखने में लगती है। इसका लुक जो न्यू है, न्यू ब्रांड लगती है। देख सकते हो कितने अच्छे से हमने अच्छे से यहाँ पर हमने स्क्रू को कस दिया है। सो गाइस ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो चलिए फ्रेंड वीडियो रख देते हैं।